हेलो वीवर्द, अससलाम अलेकुम आप देख रहे हैं, Paradise Birds Information Official और मैं अदील हैदर जिस तरह से आप लोगों के लिए नहीं नहीं इंफर्मेटिव वीडियो लाते रहता हो तो भाई इस वीडियो को भी आप एंट तक देखिएगा ये सेग्मेंट ऐसा होता है, कभी हम बनाते हैं, कभी भूल जाते हैं तो आप सब्सक्राइबर की बेहत फर्माईश पे दुबारा लेके आएं, आपके सवाल और हमारे जवाब Question, Answer, ठीक है? Heading में आपने पढ़ लिया होगा तो हमारे विवर्स कह रहे थे, अदिल भाई, ये असान रहता है, अक्सर हम वो वीडियो नहीं देख पाते तो आप शॉर्ट शॉर्ट जो है, ये बता दिया करें, इसमें हर चीज़, तो इसमें लेंगे चंद सवाल और उनके जवाब देंगे ठीक है, वीडियो में एंट तक बने रहेगा, जो लोग चैनल पे नए हैं, वो सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को, यही बस सिला होता है, आपने देना होता है, हमारी वीडियो की मेहनत का, कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक शेर कर दिया करें, पहला सवाल लेते हैं, इंडिया से हमारे भाई ने पूछा है, कि अदील भाई, हम ऐसा क्या कर सकते हैं, कि हम पहले से अपने बट्स को बीमारी से बचा लें, ठीक है, उसके लिए मैं आपको बताता हूँ, जो बीमारी की मेन वज़ा होती है, बीमारी की मेन वज़ा ही होत कि पैरिट के घर में जो लेडीज होती हैं वो पानी इनका चेक करें जैसे यê पौटी कर दे आ और दूसरा यह कि आपझने यह देखना है कि अगर ट्रे पिंज़रे के उपर वह पर तो फिर पिंज़रे की ट्रे को पैरिट के फैडर्स सबसे ज्यादा यह मसला होता है फैडर्स क्यों जढ़ जाते हैं देखें उसकी मेन वजह मैंने आपको बताई थी किसी भी एक चीज का खाली इस्तामाल अगर पैरिट मुमफली खा रहा है आपने उसको मुमफली दाने में ज्यादा कौंटेडी बढ़ा दी तो मुमफली का आईल भी बनता है तो वह आईल जो है वो उनको अलर्जी कर देता है या घर में अगर आप पराथा कंटीनियू दे रहे हैं रोटी कंटीनियू दे रहे है या कोई भी एक चीज हर चीज आपने ऐसा अपने पैरिट का खुश शेडूल बना देना है वेजेटेबल्स तो आपने कंटीनियू देनी है पूरे साल वेजेटेबल्स का तो आपने गैप नहीं करना है अब जैसे सुबह में आपने ब्रेड डाल दी फिर हलका सा वाइल ए सकते हैं सही है होता है कि हम इनको जो है एक ही चीज दे रहे होते हैं क्योंकि इनको हर चीज चाहिए जब यह बाहर होते हैं जंगल में तो उड़के हर चीज खा रहे होते हैं हर चीज से जो है अपने मताबिक जो है जिसम की जो भी चीज़ की कमी होती है वो फूरा कर लेते ठीक है तो यह चीज़ आपने रखना है तो एकाल आपके पैरिट को मसला नहीं होगा, सफाई का ख्याल रखें और शावर वगरा करते रहें, सरदियों में ना करें, गर्मियों में यह है कि शावर डेली देते रहें, अगर सरदियों में दे भी तो देख लें कि मौसम अगर उसके बाद अगर आगर आपको लगता है कि पेरिट को ठंड लगरी है तो उसको किसी गरम जगा पहर बलप लगा कर ड чувств रemenे जिससे बाल ओको सुकाती है वह कर दीजिए अगला सवाल लेते हैं यह बी जो है करांची से हमारी भेंड ने ऐमसे पूछा है कि अदील भाई पैरेट मेरा खाता नहीं है पैरेट कम खाता है इसकी वज़ा क्या है देखें होता क्या है पैरेट पहले खारा होता है क्योंकि पहले आप पैरेट को तवज्जा दे रहे होते हैं जब घर में नहीं नहीं कोई चीज आती है बच्चे को भी कोई नहीं नहीं चीज मिलती तो कुछ दिन उससे दिल्चस्पी रखता है उसके बाद उसका लगाओ कम हो जाता है या उस पेरिट से आप उसको प्रॉपर टाइम नहीं दे रहे होते हैं शुरू में आपने उसकी इतनी आदत बिगाड़ दी होती है कि आप उसको हाथ से खाना खिला रहे होते हैं उसके ब पड़ा होता है बेकार समान की तरह से बस घर की मासी कोई दाना पानी डाल देगी या कुछ कर देगी तो यह भी तवज्जो मांगते हैं जानदार चीज़े प्यार महबबत मांगते हैं थोड़ा सा उससे प्यार से पेश आएंगे उसको अलग अलग विराइटियां चेंज खाने का अगला सवाल लेते हैं यह आस्ट्रेलिया से हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमसे पूछा है कि अदील भाई अगर पैरिट के नेल और हमें खुद बनाने हो तो उसका एक आसान तरीका बताएं फैदर्स काटने हो लेकि इस पे मैंने वीडियो बनाई भी है अगर न काम से उसके हफते में एक बार दो बार जो है नेल ट्रिम कर दें तो वह कुछ नहीं करेगा या बच्पन से आप अपने तोते की आदर डाले ठीक है तो आपको फिर उसके नेल ट्रिम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अकसर ही होता है कि नेल कटर से लोग काट रहे होते से जादा कड़िया पिर ब्लीडिंग इतनी जादा हो जाती है कि परेड की मौद भी वाक्या हो जाती है ठीक है नहीं तो आप किसी बर्ड एक्सवर्ट के पास ले जाए वह कर देगा अगर नहीं है नहीं काट सकते तो फिर आप गिलफ ले ले ताकि जब आप उसको हाथ प से भी मसला हो जाता है लेकिन बेतर यह के एक्सपर्ट से कोई ढूंड के उससे नेल ट्रिम कर लें नहीं तो अगर आपका पैरिट बहुत अच्छा टेम है तो उसको जो है ऐसे फाइलर से ट्रिम करते रहे तो अगला सवाल लेते हैं सौदी आरब से हमारे एक भाई ने क्योंगे कुछ गोश खोर होते हैं कुछ डाल खोर होते हैं कुछ सबजी खोर होते हैं सही है तो पैरिट में भी इसी तरह से होता है उनका किसी टाइम मुंफली खाने को जादा दिल चाहरा होता है तो आप उसको लिमिटेड दें आप उसको बच्पन से ही अपने पैरिट क की भी दें खीरा भी दें और मौसम की सबजी आती हैं मौसम के फल आते हैं वो दें सर्दियों में आप उसे ड्राइफ रूट में भी हर चीज दें काजू बादाम पिस्ता यह सारी चीजे दें जैसे हमारी बॉड़ी को नीड होती है केल्शियम वाइटमेंस सही है ए बी सी ड आने डालते हैं तो तीन घंटा लेट डालें जब आप उसको तीन घंटा लेट डालेंगे तो वो खाएगा आइस्ता इस्ता उसकी आदत एक दम से तो सही नहीं होगी ना टाइम लगता है थोड़ा सा अच्छा अगला सवाल लेते हैं भाई यह कोरिया से हमसे पूछा एक कि पेरिट को अगर हम टाइम न दे सके और हम ने उसको वर्डिंग सिखाना ही उ तो किस तरह से सिखाए दे कि उसका आसान तरीका है कि आप उसके सामने कोई भी but वाइस रिकॉर्ड करके रग दे अपनी वाइस में Bluetooth उत्मे करके वो उसके सामने चलाएं साहिए तो वो सीख जाएगा उससे वो जल्दी सीखेगा मतलब आप नहीं है घर में आपने किसी जगा पे रख दिया अब पैरिट को तो नहीं पता कि ये वाइस रिकॉर्ड से आवाज आ रही है ये आपकी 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 छोड़ दूँ उड़ा दूँ कुछ भी कर दूँ या हैंट आम रेगा या खराब नहीं होगा ठीक है जो मतलब आदत एक बन जाती है वो बनी रहती है अगला सवाल लेते हैं इंडिया से है कि अदील भाई हमने पैरिट को अपने बहुत बोलना सिकाया पर वो बोला नहीं द रहा हूं गिम मी आ केस फिर मैं बोल रहा हूं ओ नो नो बेबी यह नहीं करो मतलब मैं वर्ड जो हैं उसमें एक दो एक दो इजाफी डेली बोले जा रहा हूं मुझे पता ही नहीं कि मैं उसके साथ क्या बोल रहा हूं तो यह इनसान नहीं है यह इसकी एक लिमिटेड है रिमीटेड होती है इनकी मेमूरी अनलिमिटेड होती है इसके साथ तो आप कुछ भी बोलते रहें कुछ भी बोलते रहें तो यह इश combines अच्छा हो जाएगा आप क्या करें के वर्डिंग सिलेक्ट करने और वही वर्डिंग साथ बोलें ठीक है तो आज के लिए इतने सवाल काफी है इंशालला फिर आपके और सवाल होंगे कमेंट्स में लिखिएगा आप इंशालला मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा अभी इस वीडियो के लाइक बताएंगे भाई कि इसका नेक्स पार्ड बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए आप veggla करें शेयर करें नेक्स वीडियो में नेक्स टापिक के साथ आपसे फिर मुलकात करेंगे इस के लिए मुझे और मेरे प्यारे प्यारे से पार्ट को दीज़ाज़ाएग